जय हिंद दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने परिवार Chhota Trader में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम निफ्टी की फुल एनालिसिस करेंगे जो कि 27 अप्रैल यानी कल के लिए होने वाली है। 27 अप्रैल में कल क्या होना है, गैप अप होगी, गैप डाउन होगी, सारी चीज़ें बताएंगे। ऑप्शन चैन डेटा के अकॉर्डिंग कुछ एनालिसिस करेंगे। टेक्निकल एनालिसिस के साथ साथ हम आपको बाई सेल सपोर्ट रेजिस्टेंस और एसएल को भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे आपके साथ में। तो एक चीज़ हम आपको बता दें कि क्या सावधानी बरतनी है नेक्स्ट डे आपको, मार्केट के लपेटे से आपको कैसे बच के रह, रह सकते हैं आप। जैसे प्रीवियस दो दिनों में आपने देखा है कि कई सारे लोगों का बहुत लॉस हो गया है, जबकि मार्केट ने ठीक ठाक मूव दिया है। तो 27 अप्रैल को क्या कुछ आपके साथ घटित हो सकती है घटना, क्या हादसा हो सकता है, इन सभी चीज़ों के बारे में जानने के लिए वीडियो में बने रहिएगा बिना स्किप किए हुए। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ पे आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, रेड आइकन, तो उसके बाद में बेल आइकन को प्रेस कर, करने के बाद में आप ऑल पे क्लिक कर सकते हैं इस प्रकार से, ताकि हमारे द्वारा बनाई गई कोई भी वीडियो की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप उसका लाभ उठा सकें। इस चैनल के माध्यम से दोस्तों आप सभी बिगिनर्स को तो ट्रेंड ही किया जाता है, साथ ही साथ यहाँ पे डेली बेसिस पे निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के लेवल्स प्रोवाइड कराए जाते हैं जो कि 95 प्लस परसेंट एक्यूरेसी के साथ होते हैं। दोस्तों अगर आप नए हैं तो यहाँ पे आपको आपकी प्लेलिस्ट मिल जाती है ऑप्शन ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज़ की, जहाँ पे आपको तमाम प्रकार की ऑप्शन ट्रेडिंग की रणनीतियों के बारे में हमने डिस्कस किया हुआ है। कई बार आपको पेड कोर्स में वो देखने को नहीं मिलेगा जो हम यहाँ पे फ्री में प्रोवाइड करा देते हैं, क्योंकि मेरा उद्देश्य आप सभी को, आप सभी बिगिनर्स को एक एडवांस लेवल पे ले जाने का है। और यहाँ पे तमाम सारे स्टॉक्स की एनालिसिस हम क्या करते हैं, आप सभी के रिकमेंडेशन के अकॉर्डिंग भी हम वीडियो बनाया हुआ करते हैं। आप सभी के कमेंट्स का रिप्लाई विद इन आवर्स हम कर देते हैं, इसलिए अगर आपका कोई डाउट है तो कमेंट भी कर सकते हैं। निसंदेह आपके कमेंट का हम रिप्लाई करते हैं विद इन आवर्स, हर एक कमेंट का रिस्पेक्ट करते हैं, सम्मान करते हैं। दोस्तों यहाँ पे डेली एनालिसिस नाम से जो प्लेलिस्ट बनी हुई है, यहाँ पे जाके आप देख सकते हैं हमारी प्रीवियस वीडियो की मैं, मेरी एक्यूरेसी किस प्रकार से 95 प्लस परसेंट है। क्योंकि मैं आज जो बताता हूँ नेक्स्ट डे या, यानी कि कल क्या होगा एकदम एक्यूरेट जाता है। प्रूफ के तौर पे हम आपको दिखाना चाहें, यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी का चार्ट खुला हुआ है, आप देख सकते हैं मैंने जो लेवल्स ड्रा किए हुए थे ये कल के लेवल्स हैं। मैंने अभी यहाँ पे कुछ मिटाया नहीं, कुछ इरेज नहीं किया, सेम टू सेम वैसे ही हैं जैसे मैंने कल दिया हुआ था। तो हमने कल के जो वीडियो में हमने बताया था कि 17,050 से लेकर के मार्केट, माफ़ कीजिएगा, निफ्टी फिफ्टी आपको मूव दिखा सकती है 70,200 का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से इसी रेंज में निफ्टी फिफ्टी जो है मूव किया करी है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। यहाँ पे लास्ट टाइम पे आपको देखने को मिला है कि थोड़ा ऊपर गई है निफ्टी फिफ्टी 17,220 तक गई है। तो मैंने वीडियो में बताया भी था आप सभी को कि अगर निफ्टी फिफ्टी 17,200 के आसपास में थोड़ा सा ट्रेड करती है, सस्टेन करती है, तो आपको 17,280 तक का मूव देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे एक इंडिकेटर हो जाता है कि निफ्टी फिफ्टी जो है next day gap up open हो सकती है या फिर 17,280 के आसपास में ओपन हो सकती है। अदरवाइज अगर टाइम रहता तो मुझे लगता है कि यहाँ तक आपको मूव देखने को मिल जाता, लेकिन आपको बताएं कि 17,200 तक का ही मूव देखने को मिला है। ये तो हमने समरी बता दी है अपने प्रीवियस वीडियोस की, आप जाके फुल एनालिसिस कर सकते हैं, देख सकते हैं, रिजल्ट देख सकते हैं, मेरी एक्यूरेसी देख सकते हैं अगर आप चैनल पे नए हैं तो। अदरवाइज अगर पुराने हैं तो आप हमें जानते ही होंगे, समझते ही होंगे। और तमाम सारे लोग हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जो टेलीग्राम चैनल से जुड़े हैं और जो यूट्यूब चैनल से जुड़े हैं, सभी लोग रेगुलर प्रॉफिट बनाया करते हैं। कई सारे लोग लॉस करने के बाद में आए और यहाँ पे लॉस रिकवर हुआ उनका। तो आपको बताएं कि अगर इस तरीके से अगर आप भी अपना किया हुआ लॉस रिकवर करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दे रखी है, उस पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक दो दिन तीन दिन वहाँ रह के देख देख सकते हैं, जुड़ सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। और वहाँ पर भी मैं पार्टिकुलर लेवल्स भी प्रोवाइड कराया करता हूँ जो कि 95 प्लस परसेंट एक्यूरेसी के साथ होते हैं। तो ये तो हो गई कल की बात, थोड़ा सा समरी हमने डिटेल में बता दी। अब अब नेक्स्ट डे क्या होने वाला है निफ्टी फिफ्टी में तो हम बताएंगे। थोड़ा सा मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस डिफाइन करने के बाद में आपको लेवल नोट कराएंगे। आप पेन पेपर लेके रेडी रहिए, I hope आप रेडी होंगे। वीडियो में बने रहिएगा, स्किप इसलिए मत कीजिएगा क्योंकि वीडियो पूरा देखेंगे तो मैं इसमें ऑप्शन चेन के डेटा के बारे में भी डिस्कशन करूंगा, आपसे डिस्कस करूंगा कुछ चीज़ें। तो मैं कब डिस्कस कर जाता हूं मुझे खुद ही नहीं पता होता, क्योंकि मैं कोई भी चीज़ स्क्रिप्टेड नहीं रखता हूं। मैं कब कौन सी चीज़ बता जाता हूँ मुझे खुद ही नहीं पता होता है। तो इसलिए आपके लिए फ़ायदेमंद होगा कि आप वीडियो को पूरा देखें बिना स्किप किए हुए, क्योंकि 24 घंटे में 20 घंटे, 22 घंटे, 18 घंटे, 15 घंटे तो आप इधर उधर इन्वेस्ट कर देते हैं। अगर 2 4 5 मिनट की वीडियो आप ज़्यादा देख लेंगे तो मेरे ख्याल से इसमें आपका कोई नुकसान नहीं होगा, अगर आपका कोई प्रॉफिट नहीं होगा तो। अदरवाइज़ मुझे लगता है कि अगर वीडियो पूरी देखते हैं तो क्यों नहीं प्रॉफिट होगा। तमाम सारे लोग प्रॉफिट बुक करते हैं तो आपका ही क्यों नहीं होगा। कहीं ना कहीं सीखने से होता है, करने से होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने लाइंस ड्रा कर दी हुई हैं। अब यहाँ पे आप लेवल नोट कर सकते हैं। निफ्टी फिफ्टी की फर्स्ट रेंज की बात करें तो जैसा कि हमने वीडियो के पहले ही बता दिया था, वीडियो स्टार्ट करने से पहले कि मार्केट जो है 200 17,200 के ऊपर सस्टेन करके क्लोज करी है, तो इसका मतलब हो सकता है कि मार्केट गैप अप ओपन हो। अगर गैप अप ओपन नहीं होती है फिर भी हम आपको बता दें मार्केट की जो फर्स्ट रेंज होगी अपसाइड की वो 17,300 के नीचे ही रहने वाली है, मुझे ऐसा लगता है। और इसका जो नीचे का सपोर्ट लेवल बन रहा है वो बहुत तगड़ा सपोर्ट लेवल बन रहा है 17,150 का। तो यहाँ पे फर्स्ट रेंज अगर आप नोट करना चाहें तो फर्स्ट रेंज आप नोट कर सकते हैं 17,150 से लेकर के 17,300 तक का। ये मूव मार्केट में देखने को मिल सकता है नेक्स्ट डे निफ्टी फिफ्टी के। अगर आप अपसाइड की रेंज में बने हुए हैं तो हम आपको बताएं कि आपको एक एसएल लेके भी चलना पड़ता है। तो अपसाइड के नीचे आपको एसएल लेना है 17,120 का, जो कि निफ्टी फिफ्टी का बहुत छोटा स्टॉप लॉस है। यहाँ पे 30 पॉइंट्स के अप्रॉक्स में ये स्टॉप लॉस आपको देखने को मिल जाता है। वहीं पे आपको बताएं स्टॉप लॉस ब्रेक करने के बाद में निफ्टी फिफ्टी एक बार 17,060 के आसपास में ट्रेड करती हुई नजर आएगी। यहाँ पे सपोर्ट लेके ऊपर जा सकती है। लेकिन हम आपको बताएं कि अगर 17,060 के लेवल को ब्रेक करती है निफ्टी 50 तो आपको नेक्स्ट मूव नीचे का देखने को मिल सकता है 16,900 का। जी हाँ दोस्तों, निफ्टी 50 के रेंज की बात करें तो फर्स्ट रेंज नीचे नीचे डाउन साइड की आप नोट कर सकते हैं 17,120 से लेकर के 17,060 तक का। उसके बाद इसकी सेकेंड रेंज डाउन साइड की नोट कर सकते हैं 17,600 से लेकर के 16,900 का। 16,900 आने से पहले हम आपको बता दें, हमें यहाँ पे थोड़ा दिख रहा है कि 16,980 के आसपास में एक सपोर्ट लेवल बनता हुआ दिख रहा है निफ्टी 50 में, तो यहाँ आके मार्केट सस्टेन कर सकती है। उसके बाद इस लेवल को ब्रेक करने के बाद में अगर आती है डाउन साइड में तो, अदरवाइज मुझे लगता है कि अप साइड में ही कल मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो नीचे की डाउन साइड में आपको 16,980 पर एक सपोर्ट लेवल मिल रहा है, तो यहाँ पे सस्टेन कर सकती है मार्केट, अदरवाइज इसको ब्रेक करके 16,900 पर आ सकती है, कोई संदेह वाली बात नहीं है इसमें। मुझे लगता है कि हमारे जितने भी स्टूडेंट्स हैं सारे स्टूडेंट्स स्मार्ट हैं और आप भी वीडियो देख रहे हैं तो स्मार्ट ही होंगे, तो इसलिए सीखते रहना चाहिए, करते रहना चाहिए। बिना सीखे तो यहाँ लड़का साइकिल भी चलाता है तो एक दो बार गिर जाते हैं, बिना सीखे एक्सीडेंट निश्चित होना है ये। और ये तो खैर शेयर मार्केट है, इसमें तो लॉस निश्चित लेवल पर हो ही जाता है। कई सारे लोग बिना सीखे करते हैं और वो लॉस बुक कर लेते हैं। तो इस प्रकार के मैं आपको, इस प्रकार से अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि एक दो बार आप पेपर ट्रेडिंग कर सकते हैं, एनालिसिस कर सकते हैं, देख सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, फिर बाद में ट्रेड करें तो ज़्यादा ही अच्छा है, क्योंकि पैसा एक बार मिलता है मार्केट में तो आप को लालच दे के जाता है और कई बार आप कूद पड़ते हैं। लिमिट से कहे, लिमिट में रहिए, कहते हैं कि लिमिट में रहना अच्छी बात होती है। तो अगर हम निफ्टी 50 के ऑप्शन चेन डेटा की बा, बारे में आप अगर आपको बताएं तो निफ्टी 50 के ऑप्शन चेन डेटा का जो बाइंग प्रेशर बता रहा है वो बाइंग प्रेशर है 16,900 का। 16,900 पे निफ्टी 50 बाइंग बन रही है यहाँ पे, और सेलिंग प्रेशर जो इंडिकेट कर रहा है ऑप्शन चेन, तो वो सेलिंग प्रेशर इंडिकेट कर रहा है 17,350 का, मतलब 17,350 तक का आपको ऑप्शन चेन डेटा के अकॉर्डिंग अप साइड में मार्केट देखने को मिल सकती है। तो बाइंग और सेलिंग प्रेशर की हमने बात कर ली है। कुछ लोग कमेंट कर रहे थे सर बाइंग प्रेशर और सेलिंग प्रेशर क्या होता है, तो हम आपको बता दें प्रेशर हटा दीजिए, बस वही हो जाता है बाइंग और सेलिंग। बाइंग जो बन रही है वो 1690 पे बन रही है, 900 पे, और जो सेलिंग बन रही है वो सेवनटीन थ्री फिफ्टी पे बन रही है। तो ये हो जाता है बाइंग प्रेशर और सेलिंग प्रेशर, इसमें कुछ है नहीं, बस समझने का फेर होता है। तो इसलिए ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। हम आप आपके कमेंट के रिप्लाई के साथ साथ आपके डाउट्स भी क्लियर कराते हैं। तो अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो टेलीग्राम चैनल पे जुड़ते हैं तो मैं वहाँ पे अपनी जो कॉन्टैक्ट डिटेल होती है मैं शेयर किया करता हूँ, वहाँ से आप मुझसे चैट सपोर्ट ले सकते हैं। चैट सपोर्ट के माध्यम से भी हम वहाँ पे कनेक्ट रहते हैं। कई सारे स्टूडेंट ट्रेंड हो रहे हैं और कई सारे लोग अपना लॉस रिकवर कर चुके हैं। अगर आप भी अपना लॉस किए हैं कहीं ना कहीं तो आप भी रिकवर कर सकते हैं, अदरवाइज़ मार्केट में बने रहने के लिए प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको टाइम देना होगा, दो चार दिन छः दिन का। आप लोग देखिए, समझिए और फिर ट्रेड करिए। मेरे कहने का वो उद्देश्य सिर्फ इतना है कि पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। तो यहाँ पे वीडियो ख़त्म करते हैं निफ्टी फिफ्टी की। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो हम आपको बता दें कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल की, वहाँ से जुड़ के आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। अदरवाइज़ यहाँ पे अगर अभी भी आपको रेड सब्सक्राइब बटन दिख रहा है तो उसे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बटन को प्रेस कर दीजिए, ताकि हमारे द्वारा कोई भी वैल्यूएबल कंटेंट अगर प्रेस किया जाए या फिर भेजा जाए तो वो उसकी नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंचे। तो इस तरह से आप समझ गए होंगे कि नेक्स्ट डे मार्केट में क्या होने वाला है। मार्केट के लपेटे से बच के रहना है और जो हमने रेंज प्रोवाइड कराई है उसी रेंज में ही रहना है। 27 अप्रैल को हादसा क्या हो सकता है? हादसा यही हो सकता है कि हमने जो बताया है कि मार्केट गैप अप ओपन हो सकती है, हालांकि जो ऑप्शन चेन का डेटा जो बाइंग प्रेशर बता रहा है वहाँ तक ना जाए। हो सकता है कि यही हादसा आपके साथ हो सकता है और उसी ऑप्शन चेन के डेटा के अकॉर्डिंग आप अगर खेल जाते हैं तो आपका लॉस हो सकता है। तो मैं आपको बताऊं कि कोई भी ट्रेड बाई सेल करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर कंसल्ट करें। आप सभी को पता होगा या फिर नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं और ना ही आपका कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र हूं। आपके हानि लाभ में मेरा कोई सरोकार नहीं होगा, ये आप सभी भली भांति जानते ही हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए एनालिसिस वीडियो के साथ, एक नए एजुकेशनल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, take care, bye bye, all of you.